हेलो एवरीवन, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जिसमें आज हम लोग देखने वाले हैं स्टेप्स ऑफ रिसर्च। इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में मैंने टाइप्स ऑफ रिसर्च, रिसर्च के ऑब्जेक्टिव क्या है, मीनिंग क्या है, सब मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। उस वीडियो लेक्चर को भी आप देख सकते हैं, बेसिक्स अगर जानना होगा आपको रिसर्च के बारे में तो। तो इस वीडियो लेक्चर में हम आज देखेंगे स्टेप्स ऑफ रिसर्च, रिसर्च के क्या क्या स्टेप्स होते हैं, स्टेजेस होते हैं बोलेंगे, है ना। स्टेजेस ऑफ रिसर्च भी बोल सकते हैं और स्टेप्स ऑफ रिसर्च भी बोल सकते हैं। तो एक एक करके समझते हैं। ये सब क्या है, क्वेश्चंस आता ही है ना, इसको अरेंज करने के लिए भी आता है। रिसर्च की स्टेप को किसके बाद कौन सा आएगा, ये भी क्वेश्चंस आया हुआ है प्रीवियस अगर देखेंगे सेट या फिर यूजीसी नेट के क्वेश्चंस में तो। इस वीडियो लेक्चर में भी हम इसमें पूरा क्लियर करेंगे स्टेप्स ऑफ रिसर्च किसके बाद कौन से स्टेप को किया जाता है रिसर्च के दौरान, तो ये हम पूरा क्लियर कर लेंगे इस वीडियो लेक्चर में। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट होता है इसमें, सबसे पहला करते हैं हम लोग आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम। अगर हम रिसर्च करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम हमारा क्या होता है, हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं रिसर्च का प्रॉब्लम का, कि कौन कौन से प्रॉब्लम्स है जिसपे हम काम कर सकते हैं। तो पहले हम सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रॉब्लम को ढूंढेंगे कि क्या प्रॉब्लम है जिस पे काम किया जा सकता है, जिस पे रिसर्च किया जा सकता है। तो पहला पॉइंट क्या हो गया, आइडेंटिफिकेशन ऑफ रिसर्च प्रॉब्लम। ठीक है, यहाँ तक क्लियर फर्स्ट। अब देखें सेकंड पॉइंट है रिव्यूइंग लिटरेचर सर्वे। अब जब रिसर्च प्रॉब्लम हमारा फाइंड हो जाता है कि हम इस प्रॉब्लम पे हम काम करने वाले हैं, तो उससे रिलेटेड हम लोग क्या करते हैं, जितने भी डिफरेंट डिफरेंट जर्नल्स में जितने भी पेपर्स हैं उनके बारे में उसको स्टडी करते हैं, रिव्यू करते हैं, लिटरेचर सर्वे करते हैं। ठीक, क्या किया हम लोगों ने पहले, सबसे पहले प्रॉब्लम फाइंड कर लिए, आइडेंटिफिकेशन कर लिए, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के रिलेटेड जितने भी अभी तक जब आप रिसर्च कर रहे होते हैं उससे पहले तक जितने भी पेपर्स उस पर आए हुए हैं, है ना, पब्लिश हो चुके हैं, उसको हम क्या करेंगे, रिव्यू करेंगे, पढ़ेंगे, उसकी स्टडी करेंगे, देन हम उसको कंक्लूड करेंगे, समझेंगे कि कहाँ तक काम हो चुका है, कहाँ अब आगे हमें काम करना है। तो ये हो गया आपका सेकंड पॉइंट, क्या हो गया, रिव्यूइंग लिटरेचर रिव्यू बोलेंगे, लिटरेचर रिव्यू बोलते हैं, फिर लिटरेचर सर्वे बोल देते हैं। ठीक है, third point formulation of hypothesis. जब आप बहुत सारे पेपर्स हैं जो प्रीवियस ईयर के पब्लिश पेपर है उसको पढ़ लिए हम लोग, पढ़ने के बाद हम क्या करेंगे, हमें कुछ आइडिया, उससे एक आइडिया ले लेंगे। आइडिया लेने के बाद हम क्या करते हैं, एक हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस जनरेट करते हैं, फॉर्मुलेट करते हैं। कहने, कहने सिंपल से मतलब ये है इसका कि हम लोग उसको पढ़ने के बाद कुछ एजम्पशंस करते हैं कि हम इस टाइप से रिसर्च को आगे बढ़ाएंगे, इसमें कुछ हाइपोथेसिस हम क्या करते हैं, जनरेट करते हैं। तो सब थर्ड पॉइंट क्या है, फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस, कुछ एजम्पशंस, कुछ हम लोग हाइपोथेसिस फार्मुलेट करते हैं थर्ड स्टेप में। फोर्थ स्टेप है आपका प्रिपरेशन ऑफ रिसर्च डिजाइन। जब हाइपोथेसिस आप कर लेते हैं कि इस टाइप से हम रिसर्च को आगे बढ़ेंगे, कुछ एजम्पशंस कर लेते हैं, है ना, मान लेते हैं, तो आप क्या करते हैं, रिसर्च का डिजाइन हम लोग प्रिपेयर कर लेते हैं कि किस टाइप से हम रिसर्च को आगे कंडक्ट करेंगे, उसका डिजाइन क्या होना चाहिए, कैसे उसको हम लोग अलग अलग स्टेजेस में कैसे आगे बढ़ेंगे, ये सब हो गया रिसर्च डिजाइन। ठीक है, उसके बाद आता है फिफ्थ पॉइंट, डाटा का कलेक्शन। अब रिसर्च डिजाइन कर लिए, अब आप सीधा डाटा कलेक्शन पे आ जाते हैं। डाटा का कलेक्शन कैसे, किस बेस पे होता है, इंटरव्यू हो गया आपका, ऑब्जर्वेशन हो गया, क्वेश्चनरीज हो गया, डॉक्यूमेंट्स एंड रिकॉर्ड्स। अलग अलग जब हम अलग अलग सब्जेक्ट में रिसर्च करते हैं तो उसके हिसाब से अलग अलग डाटा कलेक्शन होता है। जैसे आपको ऑब्जर्वेशन वाला रिसर्च अगर साइंस में अगर करते हैं हम लोग रिसर्च, है ना, कोई भी साइंस सब्जेक्ट हो तो उसमें ऑब्जर्वेशन लिया जाता है अलग अलग इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करके।
सिंथेसिस करके इंस्ट्रूमेंटेशन उसमें जा करके डाटा कलेक्ट करते हैं तो हो गया ऑब्जर्वेशन के फॉर्म में। लेकिन अगर नॉर्मली आपको कुछ ऑर्गेनाइजेशन के लिए या फिर कंपनी के लिए आपको रिसर्च करना है कुछ भी बेस पे तो हम क्या करेंगे अलग अलग लोगों का इंटरव्यूज़ लेंगे कि वहाँ पे कैसा सोचते हैं उस कंपनी से रिलेटेड, उसमें क्या क्या जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसके बारे में क्या सोचते हैं लोग, तो इंटरव्यू ले लेंगे उसका, है ना। तो ये हो सकता है, या फिर क्वेश्चनारीज क्वेश्चंस पूछ करके भी कर सकते हैं। तो ये सब क्या है, डाटा कलेक्शन के टाइप्स हैं। आपको रिसर्च मतलब सिंपल से ये नहीं समझना है कि साइंस में रिसर्च होता है नॉर्मली, है ना। इसमें रिसर्च क्या है, सभी सब्जेक्ट को लेकर चल रहे हैं हम लोग, ओवरऑल सभी चीज़ें में। किसी भी चीज़ को करने से पहले उसमें रिसर्च किया जाता है। कोई भी जैसे गवर्नमेंट का कोई भी स्कीम या योजना लाती है गवर्नमेंट, तो भी उस पर रिसर्च होता है कि कितने लोगों को अफेक्ट पड़ेगा, कितने लोगों तक ये बात पहुंचेगी। सभी सभी टॉपिक पे हमें रिसर्च तो करना ही करना है, है ना। तो ये अलग अलग टाइप से हैं, interview, observation, questionnaire, documents, records. जैसे आपकी हिस्ट्री में अगर करते हैं रिसर्च हिस्ट्री के सब्जेक्ट्स में, तो इसमें क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट्स एंड रिकॉर्ड्स को देखा जाता है। बहुत सारी चीज़ें में डॉक्यूमेंट्स एंड रिकॉर्ड्स को देखा जाता है। तो ये सब क्या है, डाटा कलेक्शंस के टाइप है। डाटा मतलब यहाँ पर ये सभी डाटा है, interview, observation, questionnaire, documents and records, सब के सबको क्या बोलेंगे, डाटा ही बोलेंगे। तो डाटा कलेक्शन का काम हो गया फिफ्थ पॉइंट पे। सिक्स्थ पॉइंट पे देखते हैं प्रोसेसिंग एंड एनालाइजिंग डाटा। अब डाटा का कलेक्शन हो गया, हमारे पास डाटा आ गया है ना, तो उसको क्या करते हैं, उसको प्रोसेसिंग करते हैं, उसको हम स्टडी करते हैं डाटा का, फिर उसको एनालाइज करते हैं और उसका एनालाइज करते हैं, मतलब उसको समझते हैं क्या है डाटा में, क्या कंक्लूजन पे जा रहे हैं हम लोग, ये सब। तो सब डाटा का कलेक्शन होने के बाद उसको एनालाइज करते हैं, उसको समझते हैं, ठीक। अगला है seven point result and discussion. फिर हम क्या करते हैं, डाटा कलेक्शन से कुछ एनालाइज करने के बाद हम रिजल्ट लिखते हैं उस पर, ये ये हम लोगों ने देखा रिजल्ट, और उस पर डिस्कशंस लिखते हैं कि रिजल्ट को ऐसा आया तो क्यों आया रिजल्ट, उसके बारे में डिस्कशन भी आपको लिखना है। तो ये हो गया रिजल्ट एंड डिस्कशन। फिर आठ एट्थ पॉइंट पे आपका formulation of conclusion and recommendation. फिर रिजल्ट, जो भी रिजल्ट आपसे डाटा कलेक्शन के बाद डाटा एनालिसिस किए, एनालिसिस करने के बाद रिजल्ट आया, उसका डिस्कशन लिख दिया वहाँ पर पेपर में, है ना। फिर उसका क्या करते हैं हम लोग, उस रिजल्ट डिस्कशन के बेस पे एक कंक्लूजन पे पहुँचते हैं हम लोग, इसलिए लिखा है फार्मूलेशन ऑफ कंक्लूजन्स, मतलब कंक्लूजन लिखेंगे। और कुछ अगर आपको रिकमेंडेशन करना है, कुछ लगता है आपको ये होना चाहिए, कुछ रिकमेंड आप करना चाहते हो, तो उसी पॉइंट पे आप लिख देते हैं रिकमेंडेशन को भी हम लोग दो चार पॉइंट्स में लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद है राइटिंग रिपोर्ट। जब इतना करने के बाद आपको रिपोर्ट का राइटिंग करना है तो उसमें क्या करना है, या फॉर्मल पेपर में भी कर सकते हैं, पब्लिश आर्टिकल, आर्टिकल पब्लिश करा सकते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के फॉर्म में, ऑडियो वीडियो, स्प्रेडशीट, ये सब क्या आ जाता है आपका राइटिंग एंड रिपोर्ट। जैसे कि ऑडियो वीडियो वाला है आपका थीसिस सबमिशन के टाइम यूज होता है, स्प्रेडशीट, ये सब पॉइंट आप इसमें याद रखेंगे कि राइटिंग ए रिपोर्ट का ही एक फॉर्मेट है। क्लियर यहाँ तक? सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, अगर स्टेप्स ऑफ रिसर्च आपसे पूछेंगे तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम, सबसे पहले आपने क्या किया, प्रॉब्लम फाइंड किया कि किस प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम चल रहा है, उस पर हम काम कर सकते हैं। उसके बाद हमने क्या किया, उससे रिलेटेड सर्वे पेपर जो पब्लिश हो चुके हैं उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा है कि उसमें क्या क्या हो चुका है काम, उसके आगे हम कैसे करेंगे। उससे जनरली आइडिया ले लिए हम लोग। आइडिया लेने के बाद हाइपोथेसिस जनरेट किए। हाइपोथेसिस जनरेट करने के बाद रिसर्च का हम लोग डिज़ाइन बना लिए, है ना, किस फॉर्म में हम चलेंगे। उसके बाद डाटा का कलेक्शन करते हैं। डाटा कलेक्शन करने के बाद डाटा का एनालाइज करते हैं। एनालाइज करने के बाद उसके क्या करते हैं, रिजल्ट एंड डिस्कशंस लिखते हैं। रिजल्ट एंड डिस्कशन लिखने के बाद कंक्लूजन, रिकमेंडेशन और लास्ट में लिख देते हैं राइटिंग रिपोर्ट। तो ये हो गया जनरल। अगर जनरल फॉर्म में देखेंगे स्टेप्स ऑफ रिसर्च को, जो लगभग सभी टाइप से सभी एरियाज ऑफ रिसर्च में ये वाला जो पॉइंट्स है ये फॉलो अप होता है, है ना। तो ये सब पॉइंट को आप नॉर्मली याद रखेंगे। अगर क्वेश्चंस में आ जाता है ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में, अरेंज करने के फॉर्म में मैक्सिमम आता है ये कि किसके बाद हम क्या करने वाले हैं बोल करके, है ना। तो उस फॉर्म में आप इजीली इसको लिख पाएंगे। अब हम देख लेते हैं एक और जनरल एक चार्ट के माध्यम से देख रहे हैं इसको हम लोग। तो सबसे पहले सेलेक्टिंग ए टॉपिक, हम टॉपिक सेलेक्ट करते हैं, then defining the research problem, है ना। जैसे अब इससे पहले मैंने इस पहले वाले जो ऊपर में मैंने क्या बताया था, सबसे पहले रिसर्च को आइडेंटिफिकेशन प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन करते हैं। तो उससे पहले हम क्या कर सकते हैं, एक सेलेक्टिंग अ टॉपिक। सबसे पहले आपको करना पड़ेगा ना कौन से एरिया में रिसर्च करना है, तो सेलेक्टिंग अ टॉपिक। जो मैंने ऊपर का जो पॉइंट आप लोगों को बताया है ये जनरल है, है ना। जनरल ये आपको ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसी से रिलेटेड आएगा, लेकिन और अगर थोड़ा डीपली जाते हैं उसमें तो सबसे पहला पॉइंट आ जाता है आपका टॉपिक का सेलेक्ट करना, सेलेक्टिंग अ टॉपिक, then आपका defining the research problem, then objective of the research, उसके बाद रिव्यू ऑफ लिटरेचर। तो ये वाला पॉइंट एक्स्ट्रा हो गया, ये वाला पॉइंट एक्स्ट्रा हो गया, ठीक है। रिव्यू ऑफ लिटरेचर करते हैं, फिर उसके बाद वर्किंग हाइपोथेसिस जैसे मैंने बताया ना, फार्मूलेशन ऑफ हाइपोथेसिस वही है। फिर क्या करते हैं, प्रिपेयरिंग रिसर्च डिजाइन, ये भी मैंने बता दिया है। रिसर्च डिजाइन बाद क्या आ जाएगा, सैंपल डिजाइन, वही चीज़ है। सैंपल का हम डिजाइन कैसे करते हैं, एक एक्स्ट्रा पॉइंट है ये भी, लेकिन जो मैंने ऊपर में बता दिया वो जनरल है ना, सभी एरियाज के लिए काम करेगा। उसके बाद डाटा कलेक्शन, फिर एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट फिर डाटा का एनालिसिस, एक पॉइंट एक्स्ट्रा है ये भी, ये पॉइंट एक्स्ट्रा है इसमें, ये पॉइंट एक्स्ट्रा है और ये पॉइंट, ये फोर पॉइंट एक्स्ट्रा, ठीक है। फिर डाटा के एनालिसिस करते हैं, जनरलाइजेशन एंड इंटरप्रिटेशन। देखो इंटरप्रिटेशन ही क्या आपका प्रोसेसिंग एंड एनालाइजिंग यहाँ पर दे दिया ना, इंटरप्रिटेशन मतलब रिजल्ट एंड डिस्कशन ही है मान के चलेंगे। इंटरप्रिटेशन क्या है, रिजल्ट एंड डिस्कशन ही है, तो कंफ्यूज नहीं होंगे। इंटरप्रिटेशन अगर दे जा, जनरलाइजेशन एंड इंटरप्रिटेशन दिया रहता है तो भी इसका मतलब ही क्या हो रहा है, ये डिस्कशन रिजल्ट को बता रहा है। उसके बाद आते हैं रिपोर्ट लिखते हैं वो। तो ये भी एक जनरल है स्टेप्स ऑफ रिसर्च, इसको भी आप याद रखेंगे। इतना आप देख, इतना आपको अगर आइडिया रहता है नॉर्मली रिसर्च को स्टेप्स क्या क्या होते हैं तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होगा और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को आप इजीली बना पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, है ना। स्टेप्स ऑफ रिसर्च को मैंने पूरा एक ओवरव्यू मैंने दे दिया है ये, क्योंकि अगर हम सिंपल सा यूजीसी नेट या फिर सेट एग्जाम की बात करते हैं, सीजी सेट की बात करते हैं, तो हमें इतना ही हमें जानकारी होना चाहिए कि क्या क्या होता है, किसके बाद क्या क्या होता है। यह है जनरल, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में अपने में शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए thank you.